नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टाइटल है Weathering The Storm in Ersama. तो दोस्तों, ये कहानी स्टार्ट होती है 27 अक्टूबर 1999 से, जब Prashant, जो कि स्टोरी का मेन कैरेक्टर है, वो अपने फ्रेंड के घर जाता है जो कि Erasma नामक जगह पर लोकेटेड है। ये उड़ीसा के एक छोटे से टाउन में है। Prashant Orissa में एक कोस्टल village का रहने वाला है और Erasma से उसके village की दूरी लगभग eighteen kilometers की है। आज से सात साल पहले Prashant अपनी माँ को खो चुका था। उस दिन जब Prashant अपने फ्रेंड के घर पर था तो इवनिंग में अचानक एक स्टॉर्म आया। खतरनाक हवाएं चलने लगी और धीरे-धीरे साथ में बारिश भी होने लगी। चीखने की आवाज़ें सुनी जा सकती थी क्योंकि तूफानी हवाओं की वजह से पेड़ उखड़ कर लोगों के घरों पर गिरने लगे और उनके घर तबाह हो गए। पानी के तेज बहाव में जो घर उनके रास्ते में आए वह सब बहते चले गए। जो सबके घरों के साथ हुआ वही Prashant के दोस्त के घर के साथ भी हुआ। उसके घर में भी पानी भर गया। खुशकिस्मती से Prashant के दोस्त का घर पक्का था, इसीलिए तूफानी हवाओं को वह सह गया और खड़ा रहा। ये हवाएं तकरीबन साढ़े तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही थी। उसके फ्रेंड की फैमिली बहुत ज़्यादा डर गई क्योंकि आधी रात में उनके छत पर पेड़ गिर गए, जिसकी वजह से उनकी roof डैमेज हो गई। ये साइक्लोनिक स्टॉर्म अगले 36 आवर्स तक चलता रहा। पानी के बढ़ते लेवल की वजह से Prashant और उसके फ्रेंड की फैमिली ने घर की छत पर शेल्टर लिया। अब जब सुबह दिन निकला तो Prashant ने साइक्लोन से हुई तबाही का नज़ारा देखा। Prashant जितनी दूर तक देख सकता था उसे सिर्फ और सिर्फ पानी ही दिख रहा था। कई जगह घरों के कुछ टूटे हुए हिस्से गिरे पड़े थे। एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग्स की डेड बॉडीज पानी में इधर-उधर फ्लोट कर रही थी। उनकी छत पर जो पेड़ गिरे थे वो कोकोनट के थे, जिसकी वजह से उन्हें दो दिन तक कोकोनट और कोकोनट वाटर मिलता रहा, जिससे वो सरवाइव कर पाए। दो दिन बीतने के बाद भी अभी भी सब डरे हुए थे। बारिश की बूंदों ने Prashant के आंसुओं को भी धो डाला था। Prashant को यही डर सताने लगा था कि शायद अब वो फिर से किसी अपने को खो बैठेगा। यही चिंता Prashant को खाए जा रही थी। दो दिन बाद बारिश रुक गई। ये दो दिन ऐसे बीते थे जैसे दो साल हों। अब बारिश के पानी का लेवल धीरे-धीरे कम होता जा रहा था। हालांकि अभी भी खतरा टला नहीं था, लेकिन Prashant अब और टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था और अपनी फैमिली के तलाश में वो निकल पड़ा। पीछे से Prashant के फ्रेंड की फैमिली ने उसे रोका कि वो अभी रुक जाए, लेकिन Prashant ने ठान लिया था। उसने अपने पास एक लंबी और मोटी छड़ी ले ली और अपना eighteen kilometre का सफ़र शुरू कर दिया। ये वो जर्नी थी जो वो कभी नहीं भूलेगा। अपनी छड़ी की मदद से वो धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा था, ये देखने के लिए कि पानी आगे कितना गहरा था। कई जगह जब रोड बीच में नहीं मिलता तो उसे आगे तैर कर जाना पड़ता था।
कुछ दूरी पर उसे उसके अंकल के दो दोस्त मिले जो अपने अपने गांव की ओर लौट रहे थे। Prashant और उन्होंने साथ मिलकर चलने के लिए डिसाइड किया। अब रास्ते में जो सीन उन्हें दिखाई दिए उससे उनके दिल दहल गए। उन्हें कई बार एनिमल्स और ह्यूमन की बॉडीज़ को रास्ते में से साइड करके आगे बढ़ना पड़ता था। आदमी, औरत, बच्चे, इसके अलावा गायें, भैंसें, बकरियां, सबकी लाशें उन्हें मिली। जिस भी अगले गांव में वो जाते उन्हें मुश्किल ही कोई घर खड़ा दिखाई देता। अब जो बात वो नहीं मानना चाहता था वो भी उसे माननी पड़ रही थी, और वो ये थी कि उसकी फैमिली इतने भयानक तूफान में सरवाइव नहीं कर पाई होगी। जब Prashant अपने village कालीकुड़ा पहुंचा, वहां उसने देखा कि उसके घर के टूटे फूटे हिस्से इधर उधर बिखरे पड़े थे। उनके घर की कुछ चीज़ें तो गायब थी और कुछ पेड़ों की शाखाओं में फंसी हुई थी। उसने डिसाइड किया कि वो Red Cross सोसाइटी द्वारा ऑर्गेनाइज शेल्टर में जाके अपनी फैमिली को ढूंढेगा। Red Cross शेल्टर पहुंचने के बाद सबसे पहले उसे अपनी नानी मिली। वो काफ़ी कमज़ोर हो गई थी, लेकिन Prashant को देखकर वो काफ़ी खुश भी थी। ये कोई चमत्कार ही था जिसकी Prashant ने भी उम्मीद नहीं की थी कि उसकी फैमिली इतने बड़े साइक्लोनिक डिजास्टर में सरवाइव कर पाएगी। अब धीरे धीरे उसे अपने बाकी के फैमिली मेंबर्स भी मिलने लगे। सब लोग काफ़ी चिंतित और इंजर्ड हो गए थे। अगली सुबह Prashant को ये बात समझ में आ गई कि उसे अपने इमोशंस पर काबू पाना होगा और अपनी करंट सिचुएशन को संभालना होगा। शेल्टर में रह रहे 2500 लोग बहुत ज़्यादा दुखी थे और 86 लोग उस साइक्लोनिक डिजास्टर में मारे जा चुके थे। अब तक लोग कोकोनट से अपना गुजारा कर रहे थे, लेकिन अब ये काफ़ी नहीं था। Prashant, जो कि 19 साल का था, उसने डिसाइड किया कि वो उन गांव वालों को लीड करेगा। उसने विलेजर्स के ग्रुप बनाए जिसमें बड़े और यंग दोनों लोग थे। उन्होंने लोकल व्यापारियों को फोर्स किया कि वो अपना जमा हुआ राशन विलेजर्स में बांटें। जो चावल स्टॉक में थे वो थोड़े ख़राब ज़रूर हो गए थे, लेकिन किसी को भी उन्हें खाने में कोई दिक्कत नहीं हुई क्योंकि भूख सबको बहुत ज़्यादा लगी हुई थी। पेड़ों की डालों को तोड़कर आग जलाने के लिए यूज़ किया गया और उस आग पर चावल पकाए गए। अब जाके 4 दिन बाद लोगों को कुछ खाना नसीब हुआ। अब दूसरा टास्क शेल्टर को क्लीन करने का था। उन सब ने मिलकर शेल्टर में फैला हुआ सारा गार्बेज, डेड बॉडीज और यूरिन वगैरह साफ कर दिया। पांचवें दिन उनके शेल्टर के ऊपर से एक मिलिट्री हेलीकॉप्टर उड़ा और उसने फूड पार्सल्स नीचे फेंके। हालांकि वो दोबारा फिर नहीं लौटा। तो ग्रुप के अंदर यंग लोगों ने बर्तन इकट्ठे करे और बच्चों को रेत पर लिटा दिया और वो बर्तन उनके पेट पर रख दिए ताकि वो हेलीकॉप्टर्स को इंडिकेट कर सकें कि उन्हें खाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हेलीकॉप्टर्स को मैसेज मिला और वो खाने की और बाकी की ज़रूरत की चीज़ें शेल्टर में गिरा गए। साइक्लोन की वजह से बहुत सारे बच्चे अनाथ हो चुके थे। शेल्टर में जो औरतें थीं वो उनकी देखभाल कर रही थी और आदमी सबके लिए फूड का अरेंजमेंट करते थे। अब जैसे जैसे दिन बीतते गए, वुमेन और बच्चों की सैडनेस बढ़ने लगी। Prashant ने एक एनजीओ जिसका नाम था फूड फॉर वर्क में काम करने के लिए रिक्वेस्ट किया। बच्चों को बिजी रखने के लिए उसने उनके लिए स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज करे।
और यही नहीं, वॉलंटियर्स की मदद से उसने विधवा हो चुकी वुमेन्स और अनाथ बच्चों को उनकी नॉर्मल लाइफ में वापस लाने की बहुत कोशिश की। गवर्नमेंट ने प्रपोजल रखा कि विडोज़ और ऑर्फन्स बच्चों के लिए अलग से इंस्टीट्यूशन बना देते हैं, लेकिन Prashant ने ये कहकर मना कर दिया कि इससे वो अपने आप को मेन सोसाइटी से कटा हुआ ही मानेंगे। उन्होंने ये डिसाइड किया कि जो बच्चे अनाथ हैं वो उन वुमेन्स के पास चले जाएं जो विधवा हैं और उनका बच्चा नहीं है, जहां उन्हें प्यार और सुरक्षा दोनों मिलेंगी। इतने बड़े डिजास्टर के छः महीने बीतने के बाद Prashant अपनी माँ को खोने के दुख से बाहर आ चुका था। दूसरे की मदद करते करते वो अपना दर्द भी भूल चुका था। सभी विधवा औरतें और अनाथ बच्चों अपने ही बहुत बुरे और दुख भरे समय में हमेशा Prashant की तरफ उम्मीद की किरण से देखते थे, जिसकी वजह से Prashant ने अपने दुख पर काबू पा लिया था और उसने धीरे-धीरे हंसना भी सीख लिया था। तो दोस्तों, यहाँ पे इस वीडियो का एक्सप्लेनेशन ख़त्म होता है। उम्मीद है आपको इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan। Okay, thank you.